Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए मेरे रियल क्लाइंट का मेकअप लाई हूँ। सबसे पहले मैंने टिश्यू के हेल्प से अच्छे से फेस को क्लीन कर लिया है। Then उसके बाद मैंने यहाँ पर मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है। इनको टोनर सूट नहीं होता है, इस वजह से मैंने टोनर यहाँ पर अप्लाई नहीं किया है। मेरी जो क्लाइंट है उसके स्कूल में फ़ंक्शन था तो then मैंने ये मेकअप किया है। तो अगर आप लोग भी ये मेकअप करना चाहते हैं इस टाइप से सिंपल बच्चों का मेकअप, तो आप ज़रूर कर सकते हैं। Then उसके बाद मैंने यहाँ पर फेशियल ऑयल का यूज़ किया है, because जो फेशियल ऑयल है ये एज अ प्राइमर भी वर्क करेगा और थोड़ा सा ड्राइनेस का ड्राइनेस थी, मतलब काफ़ी ज़्यादा विंटर का मौसम है तो स्किन ड्राई होती है, तो इस वजह से मैंने वो यूज़ किया। Then उसके बाद मैंने यहाँ पर क्रायोलॉन का सुप्रा पैलेट यूज़ किया है, जो इनके स्किन टोन से मैच करता हुआ ही मैंने एक शेड इनके कंप्लीट फेस पे लगा दिया। बट मुझे जब मैंने ये लगाया तो मुझे इनके फेस पे काफ़ी ज़्यादा पिंपल्स के मार्क्स दिख रहे थे और मुझे वो उनको हाइड भी करना था थोड़ा बहुत, तो मैंने यहाँ पर इनको ग्रीन कंसीलर भी यूज़ किया है। बट पहले आपको स्किन टोन से मैच करता हुआ एक कंसीलर लगाएंगे। उसके बाद ये आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर ग्रीन कलर का कंसीलर यूज़ किया है और उसके स्किन में मैंने अच्छे से ऑब्जॉर्व कर दिया है। जिससे क्या होता है, ये जितने उभरे उभरे जो मार्क है वो भी आपका थोड़ा बहुत दब जाता है एंड बहुत ही फ्लॉलेस एंड ग्लोइंग स्किन दिखती है। Then उसके बाद मैंने अगेन सेम उनकी स्किन टोन से मिलता हुआ कलर लगाया है मैंने। मेकअप बहुत ही अच्छा था, किड्स के लिए आप ये मेकअप यूज़ कर सकते हो। एनुअल फंक्शन हो गया, घर पे भी नॉर्मली आप बच्चों पे ये वाला मेकअप कर सकते हो। सारे प्रोडक्ट बहुत ही अच्छे हैं। तो क्रेवलॉन तो हमारा सबसे बेस्ट प्रोडक्ट है। तो आप देख सकते हो मैंने डायरेक्ट स्पंज की हेल्प से ही, मैंने ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से डायरेक्ट अप्लाई किया है, because इससे क्या होता है बहुत ही कम क्वांटिटी का प्रोडक्ट आपके फेस पे लगता है। उसके बाद बारी आती है नेक को, तो आपको नेक को कभी स्किप नहीं करना चाहिए। अगर आप फेस पे कोई प्रोडक्ट लगा रहे हो तो उसको नेक एंड ईयर को अच्छे से कवर अप ज़रूर करना है। Then उसके बाद मैंने यहाँ पर कॉम्पैक्ट पाउडर लिया है। मैंने यहाँ पर कोई और ब्रांड का लिया था, मुझे नाम याद नहीं आ रहा। अगर आपके पास मेबलिन भी है तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हो। कॉम्पैक्ट से मैंने कंप्लीट मेकअप को एक बार सेट कर दिया है। Then मेरा सबसे फेवरेट शुगर का ट्रायो पैलेट, जिसमें मैंने इससे थोड़ा बहुत ब्राउजिंग कर दी थी। वैसे नीड नहीं होती है बच्चों की, बट हाँ इसके मुझे लगा थोड़ा सा फंक्शन है तो उसके अकॉर्डिंग मैंने कर दिया। उसके बाद मैंने यहाँ पर उसको ब्लशर भी लगाया है, बहुत ही लाइट लगाया है because इसको थोड़ा सा पसंद नहीं है। बट अगर आपके स्कूल में फंक्शन है तो थोड़ा सा आप डार्क भी लगा सकते हो, बट मेरी क्लाइंट है जो बच्ची थी उसको बिल्कुल पसंद नहीं था, तो मैंने बहुत ही लाइट लाइट लगाया है।
मेरी जो क्लाइंट है, इसने एक पिक दिखाई थी कि मुझे सेम इसी टाइप से मेकअप करना है because इस क्लास मतलब जितने भी लोग डांस कर रहे थे सात आठ गर्ल्स थे, उन सबका सेम सिमिलर मेकअप होना चाहिए था। इस वजह से मैंने उसके जैसा ही मेकअप किया है। तो आप देख सकते हो मैंने अच्छे से ब्लशर भी लगा दिया, ब्रॉन्जिंग भी कर दिया और फेस कितना प्यारा सा लग रहा है। उसके बाद बारी आती है मेरे हाइलाइटर की। तो यहाँ पर मैंने ग्लैम ट्वेंटी वन का हाइलाइटर लिया है। ये थोड़ा सा चंकी हाइलाइटर है बट बहुत अच्छा हाइलाइटर है। स्किन में बहुत ही अच्छा सा ग्लो करता है। अगर आप स्टेज शो वगैरह कर रहे हो तो बहुत अच्छा सा ग्लोइंग इफेक्ट देता है। तो मैंने ये वाला हाइलाइटर भी लिया है और अपने जितने हाईएस्ट पॉइंट है उन पर अच्छे से लगा दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर आई मेकअप करूँगी। आई मेकअप बहुत ही ईजी किया है। मैंने एक डार्क पिंक कलर लिया था। मैं पैलेट वगैरह ज़्यादा शो नहीं कर पाई हूँ। उसको मैंने complete eye lid and crease पे लगा दिया because eyes बहुत ही छोटी छोटी थी तो मेरे एक ब्रश से ही दोनों आईज़ कंप्लीट हो गए। उसके बाद मैंने क्या किया, थोड़ा सा शिमर वाला आई शेडो ले लिया था। मतलब मैंने एक आप देख सकते हो मैंने अच्छे से लगाया और उसको ब्लेंडिंग किया और मैंने क्या किया, उसके बाद ये देख सकते हो आप शिमर लिया और उसको सेंटर आई बॉल पर लगा दिया है, जिससे आइज़ में थोड़ा सा ग्लोइंग इफेक्ट करेगा और आइज़ भी बहुत ही अच्छी लगेगी। मेरे दूसरे क्लाइंट्स भी आ, आ रहे थे साथ साथ में। Then मैंने यहाँ पर उनको जेल आईलाइनर लगाया है। इसको मैंने यहाँ मैंने मेबलिन का जेल आईलाइनर लगाया है। बहुत अच्छा था अच्छा है जो मेबलिन का जो जेल आईलाइनर है बहुत ही अच्छा है। तो आप लोग भी इसको यूज़ करना। इसके साथ छोटा सा ब्रश ऑलरेडी मिलता है। तो आप देख सकते हो आईलाइनर और उसके बाद मस्कारा के बाद आइज़ कितनी प्यारी लगती है। मेरी जो क्लाइंट है उसको आइज़ खोलने में बहुत दिक्कत हो रही थी तो काजल लगने के बाद काफ़ी सारा थोड़ा सा फैल गया था तो उसको भी मुझे वाइप आउट करना पड़ा। तो वीडियो को लास्ट तक देखो तो आपको समझ में आ जाएगा। मैंने यहाँ पे मस्कारा लगाया है, सॉरी मैंने थोड़ा सा पीछे मेरी क्लाइंट से इसकी वजह से मुझे थोड़ा बहुत हाइड करना पड़ा उनको, because हर कोई अलाउ नहीं करता है। Because अभी बहुत सारे मेकअप्स हो रहे थे बट हर कोई अलाउ नहीं करता है कि मैं उनकी वीडियो जो है यूट्यूब पे डालूँ, बट मैंने परमिशन लेके उसके बाद ही यहाँ पे वीडियो को अपलोड किया है। तो आप देख सकते हो आई मेकअप कितना प्यारा लग रहा है। एंड ये मैंने क्लीन ब्रश लिया और उससे मैंने सारे जितने भी एक्स्ट्रा नीचे गिरे थे वो मैंने फॉल आउट हुआ था वो उसको मैंने क्लीन कर दिया है। उसके बाद मैंने लोअर लैश लाइन पे भी वही सेम पिंक कलर का आई शेडो है उसको लगाया, बट मेरी क्लाइंट जो है उसको मतलब बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था तो मैंने उसको थोड़ा सा वाइप आउट कर दिया एंड क्लीन कर दिया है कंप्लीट फेस को। बहुत ही प्यारा मेकअप हुआ था। Then आपको हमेशा ब्रश की हेल्प से लिपस्टिक लगानी है, तो मैंने यहाँ पर डार्क पिंक कलर का लिपस्टिक लिया है, स्विस ब्यूटी पैलेट का। बहुत ही अच्छा वाला लिपस्टिक था ये, बहुत अच्छा था, मतलब उसके ड्रेसअप पे बहुत अच्छा लग रहा था। स्टार्टिंग में उसको बहुत डार्क लग रहा था, बट लास्ट तक मेकअप होते होते मेकअप जो है वो सेट हो जाता है। तो आई थिंक आप लोगों को ये Makeup Look बहुत ही अच्छा लगा होगा। Hair style and dupatta setting को मैंने ऑफ कैमरा किया है, तो वो मैं आपको अभी नहीं दिखा पाऊँगी, उसको मैं शूट नहीं कर पाई हूँ क्योंकि बिकॉज मेरे दूसरे क्लाइंट्स भी आ चुके थे, उसके लिए सॉरी। तो आई होप आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, कमेंट ज़रूर करना, और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो देख सकते हैं आप मेरे लिपस्टिक लगाने की वीडियो फाइनल किस टाइप से मैंने लिप्स को लाइन किया है, कितने किस टाइप से फिलिंग किया है। तो आप भी इसी टाइप से लिपस्टिक लगा सकते हो। और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पे विज़िट ज़रूर करें। देन मैंने लास्ट में ग्लैम 21 का मेकअप फिक्सर लगाया है, जिससे मेकअप जो है वो लॉन्ग लास्टिंग हो जाएगा एंड शाम तक इजीली बना रहेगा।